नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। हम बात करते हैं अब एक नए टॉपिक के साथ और मनोविज्ञान के जो एमसीक्यूज चल रहे हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न देख रहे हैं, उनके बारे में बात करेंगे। इससे पहले आपसे निवेदन है कि इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अपना प्यार देते रहें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आज बुद्धि बुद्धि से संबंधित होगा, बुद्धि सृजनात्मकता से संबंधित क्वेश्चन होंगे। चलिए शुरू करते हैं। बुद्धि को परिभाषित करने में प्रमुख रूप से बल दिया जा गया है, यानी कि बुद्धि को परिभाषित करने के लिए प्रमुख रूप से बल किस पर दिया गया? अमूर्त चिंतन की क्षमता पर, निर्णय ले ले सकने की कुशलता पर या नवीन परिस्थितियों के साथ समायोजन की क्षमता पर। तो किस पर दिया गया? यह उत्तर तो आपको आना ही चाहिए। तो इसका राइट आंसर है उपयुक्त सभी है। अमूर्त चिंतन की क्षमता पर भी दिया गया, निर्णय ले सकने की कुशलता पर भी दिया गया और नवीन परिस्थितियों के साथ समायोजन की क्षमता पर भी जो है बल दिया गया। अगला क्वेश्चन देखें तो बुद्धि की प्रारंभिक परिभाषाओं में बात करें, बुद्धि एक योग्यता पद में समानार्थी रूप में दिए गए हैं। एक योग्यता है सत्य, असत्य, अनिश्चित या इनमें से कोई नहीं। तो क्या आंसर होगा इसका आप बताएं। सत्य है। बुद्धि ये क्या है? योग्यता है। अब थर्स्टन द्वारा प्रतिपादित बुद्धि सिद्धांत को कहा जा सकता है। थर्स्टन ने कौन सा दिया था? केली थर्स्टन ने दिया, कौन सा दिया था? थर्स्टन का इसे क्या कहा जा सकता है? एक राजकीय सिद्धांत, अल्पतंत्रीय सिद्धांत, अशासकीय सिद्धांत या फिर पदानुक्रमित सिद्धांत। तो इसमें से कौन सा होगा? कौन सा होगा? कौन सा होगा? इसका होगा अल्पतंत्रीय सिद्धांत। अगला देखें, स्पेरमैन द्वारा प्रस्तुत सिद्धांत। स्पेरमैन ने जो प्रस्तुत सिद्धांत दिया था, कौन सा दिया था? मानसिक शक्ति सिद्धांत, एक कार के सिद्धांत, बहुकार के सिद्धांत, द्विकार के सिद्धांत। इसमें से कौन सा था स्पेरमैन का? स्पेरमैन का कौन सा था? द्विकार के सिद्धांत। स्पेरमैन का द्विकार के सिद्धांत था, two factor two factor theory. अब स्पेरमैन के अनुसार जो है, स्पेरमैन के अनुसार जो है ये जी क्या है? ये जी होता है, सामान्य कारक जी होता है। जन्मजात व अपरिवर्तनीय, जन्मजात व परिवर्तनीय, अर्जित व अपरिवर्तनीय, अर्जित व परिवर्तनीय। जी जो होता है यानी जनरल क्या है? जन्मजात होता है और अपरिवर्तनीय होता है, इसमें परिवर्तन नहीं हो सकता। अब थर्स्टन द्वारा प्रस्तुत बुद्धि सिद्धांत प्राथमिक मानसिक योग्यता के अनुसार निम्न में से कौन सी योग्यता मानसिक प्राथमिक मानसिक योग्यता नहीं है? थर्स्टन द्वारा जो प्रस्तुत बुद्धि का सिद्धांत है उसमें से जो है प्राथमिक मानसिक योग्यता के अनुसार जो है निम्न में से कौन सी योग्यता प्राथमिक मानसिक योग्यता नहीं है? संख्यात्मक योग्यता, शाब्दिक प्रवाह, प्रतीकात्मक गति, वाचन तत्परता, इसमें से कौन सी नहीं है? आपको ये बतानी है। आई होप आपको पता होगा, वाचन तत्परता नहीं है।
अब गिलफर्ड ने जो है बुद्धि की व्याख्या की है। गिलफर्ड ने जो है बुद्धि की व्याख्या की एक प्रक्रिया के रूप में, एक उत्पाद के रूप में, निर्णय ले सकने की योग्यता के रूप में। किसके रूप में की इन्होंने? इन्होंने जो है तीनों के रूप में की। संक्रिया देखा आपने, ठीक है, उत्पाद देखा, फिर निर्णय ले सकने की योग्यता के रूप में भी। अगला क्वेश्चन देखें, स्पीयरमैन के अनुसार विशिष्ट कारक है। जी हमने देख लिया अपरिवर्तनीय है और जी जन्मजात है। अब देखना है स्पीयरमैन के अनुसार एस क्या था। एस जो विशिष्ट कारक है, स्पेशल फैक्टर जो है, परिशोधन विहीन है, परिशोधनीय है, या ए बी दोनों है, या फिर इसमें से कोई नहीं। तो इसमें से कौन सा होगा? ये परिशोधनीय है, ठीक है, शोधन किया जा सकता है इसमें। बात करें बुद्धि व्यक्ति की एकीकृत क्षमता ग्लोबल कैपेसिटी है जो संबंधित होती है। बुद्धि जो है व्यक्ति की एकीकृत क्षमता होती है जो संबंधित होती है उद्देश्यपूर्ण कार्यों से, तार्किक चिंतन से, प्रभावपूर्ण व्यवहारिक अभिव्यक्ति से, या फिर उपयुक्त सभी से। इसमें से कौन सा आंसर होगा? आंसर जो होगा इसका उद्देश्यपूर्ण कारकों, तार्किक चिंतन, प्रभावपूर्ण व्यवहारिक अभिव्यक्ति से, यानी कि सभी तीनों ही हैं। अगला देखिए पियाजे के अनुसार बुद्धि है। पियाजे के अनुसार बुद्धि क्या है वो बताना आपको। पियाजे के अनुसार बुद्धि क्या है ये आपको बतानी है। प्रक्रिया, एक उत्पाद, प्रक्रिया तथा उत्पाद दोनों, या क्षमता। पियाजे के अनुसार बुद्धि एक प्रक्रिया है, प्रोसेस है, ठीक है। अब बात करें केटेल के अनुसार जो है, केटेल के अनुसार देखें तो ठोस बुद्धि, क्रिस्टल, क्रिस्टलाइज जो इंटेलिजेंसी है में संज्ञानात्मक निष्पादन सम्मिलित है जिनकी सहायता से व्यक्ति, बताना है केटल के अनुसार जो ठोस बुद्धि है, ठोस बुद्धि में संज्ञानात्मक निष्पादन सम्मिलित है जिनकी सहायता से जो व्यक्ति क्या करता है, कुशल निर्णय ले सकता है या फिर कुशल निर्णय नहीं ले सकता, अन्य के साथ संबंध स्थापित करता है। इसमें से कौन सा होगा? कुशल निर्णय ले सकता है, ठोस। बुद्धि कार्य करने की एक विधि है, ये कथन जो है निम्न में से किस मनोवैज्ञानिक ने दिया था? आपको कार्य करने की जो है विधि है, बुद्धि कार्य करने की क्या है विधि है, ये किसने कहा था? ऑप्शन है वुडवर्थ, सेकंड है टर्मेन, टर्मन कह सकते हैं, वुड्रो, डियरबार्न। इसमें से कौन सा है? तो कार्य करने की विधि है तो ये वुडवर्थ ने कहा था। विधि से व से व विधि याद रखना ये, ठीक है। अमूर्त चिंतन करने की योग्यता, अमूर्त चिंतन तो आपको पता ही होगा। अमूर्त चिंतन करने की योग्यता ही क्या है? बुद्धि है। और बुद्धि की परिभाषा निम्न से किस मनोवैज्ञानिक ने दी थी? अमूर्त चिंतन की योग्यता ही बुद्धि है। तो सबसे पहला ऑप्शन गाल्टन, फिर थॉर्नडाइक, बकिंघम, टर्मन, इसमें से कौन सा होगा? आपको पता होगा, आंसर दे इस, इसका ऑप्शन है टर्मन। टर्मन ने क्या कहा? अमूर्त चिंतन करने की योग्यता ही क्या है? बुद्धि है। और वेस्लर ने जो है बुद्धि को परिभाषित करने में निम्नलिखित में से किस योग्यता को सम्मिलित नहीं किया? वेस्लर वैल्यू टेस्ट था ना, अच्छा ठीक। वेस्लर ने जो है बुद्धि को परिभाषित करने के रूप में किस योग्यता को शामिल नहीं किया? बुद्धि जो है चिंतन करने की शक्ति है, वातावरण के साथ प्रभावपूर्ण ढंग से अंतक्रिया करने की योग्यता है और तर्कपूर्ण चिंतन करने की योग्यता है, उद्देश्यपूर्ण कार्य करने कार्य करने की योग्यता है। इसमें से किसको शामिल नहीं किया वेस्लर ने, वो आपको बताना है। तो इसमें से किसको शामिल नहीं किया इन्होंने जो है बुद्धि जो है चिंतन करने की शक्ति इसको शामिल नहीं किया। अगला बात करें बुद्धि का एकीकृत सिद्धांत, Unified structure theory of intelligence, निम्न में से किस मनोवैज्ञानिक ने एकीकृत का सिद्धांत, बुद्धि का एकीकृत का सिद्धांत किसने दिया ये आपको बताना है। बुद्धि का एकीकृत सिद्धांत, पहला option Garrett, second Guilford, Cattell, Gardner. इसमें से जो है एकीकृत का सिद्धांत, बुद्धि का एकीकृत सिद्धांत दिया गिलफर्ड ने। कौन से, किस, किसने दिया? गिलफर्ड ने। बुद्धि का एकीकृत सिद्धांत, बुद्धि का एकीकृत सिद्धांत किसने दिया? गिलफर्ड ने दिया, याद रखना। आगे चलते हैं, बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत, टू फैक्टर थ्योरी इंटेलिजेंसी की किसने दी? अरे किसने दी? सबसे पहले Alfred Binet, G S Thompson, Thurstone, Charles Spearman, किसने दी? आपको उत्तर बताना है। ये किसने दी? ये दी थी टू फैक्टर थ्योरी जो दी थी वो स्पेयरमैन ने दी थी, याद रखना, स्पेयरमैन टू फैक्टर थ्योरी। अब बुद्धि के एक कार्य के यानी कि एक तत्व सिद्धांत के प्रतिपादक, एक तत्व कारक, एक तत्व, ठीक, एक तत्व सिद्धांत बुद्धि के, Spearman, L M Thurstone, Thorndike, इनमें से कोई नहीं। एक कारक यानी एक तत्व की जो बात की किसने की थी बताना है आपको। हम्म। इनमें से कोई है ही नहीं क्योंकि बीने थे। कौन थे? बीने। फिर बात करें बुद्धि का बहुकार्य सिद्धांत मुख्य रूप से देन है। बुद्धि का जो बहुकार्य सिद्धांत है वो किसका देन है आपको बताना है। बहुकार्य पहला ऑप्शन है Guilford, second Burton Vernon, Thurstone C और डी है थॉर्नडाइक। इसमें से कौन थे, किसने थे? बहुकारकीय, बहुकारकीय सिद्धांत जो है वो किसका है? बहुकारकीय सिद्धांत है थॉर्नडाइक का। किसका है? थॉर्नडाइक का। अगली बात करें व्यक्ति की वो योग्यता अथवा शक्ति कौन सी है जिसके माध्यम से वो नवीन रचनात्मक उत्पादन करता है। नवीन रचनात्मक उत्पादनता की बात आ गई, नवीनता होनी चाहिए, रचनात्मकता होनी चाहिए। ये किसमें होगी? बुद्धि, सृजनात्मकता, स्मृति या संज्ञानात्मक शैली, इसमें से कौन सा होगा? अरे कौन सा होगा भाई बताओ। सृजनात्मकता, सर्जन करना, नवीन यानी कि नवीन रचना यानी सर्जन, सृजनात्मकता में आएगा। अब बात करें निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक का जो बुद्धि सिद्धांत बुद्धि के विकासात्मक पक्ष से संबंधित है। बुद्धि के विकासात्मक संबंध से जो है ये संबंधित है, बुद्धि के विकासात्मक पक्ष से। G S Thomson, Alfred Binet, L M Terman, Jean पियाजे, इनमें से कौन से है जल्दी से बताएं। जो जीन पियाजे हैं उनका जो बुद्धि का विकासात्मक पक्ष से संबंधित है जो सिद्धांत है, बुद्धि का सिद्धांत जो है जीन पियाजे। चलिए आगे बात करते हैं। बुद्धि का जो बौद्धिक संरचना प्रतिमान, यानी बुद्धि का बौद्धिक संरचना प्रतिमान, स्ट्रक्चर ऑफ इंटेलेक्ट मॉडल जो है, सिद्धांत निम्न से किस मनोवैज्ञानिक ने दिया? बौद्धिक संरचना प्रतिमान, देखिएगा, बौद्धिक संरचना प्रतिमान, जो बौद्धिक संरचना प्रतिमान है ये किसने दिया था? बर्ट बर्नन, बर्ट एवं वर्णन, थर्स्टन, गिलफर्ड, जीन पियाजे। संरचना प्रतिमान, प्रतिमान की बात की है, प्रतिमान किसने दिया? अरे सैम्पलिंग वाला ट्वेंटी किसने दिया था? गिलफर्ड ने दिया था। किसने दिया था? गिलफर्ड ने दिया था। चलिए बात करते हैं अगला क्वेश्चन की। पियाजे के मतानुसार बात करें, पियाजे के अनुसार देखें तो बौद्धिक विकास में आत्मसाती सातकरण या फिर आत्मसातीकरण के साथ अन्य कौन सी मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया जुड़ी होती है? आत्मसातकरण के साथ में अन्य कौन सी प्रक्रिया है जो जुड़ी रहती है? ठीक है, आपको बताना है बौद्धिक विकास में। आत्मसंज्ञान, समंजन, प्रत्यक्षीकरण, अवधान, आपको आत्मसातकरण करना है। तो कौन सी रहेगी? अरे कौन सी रहेगी बताओ, कौन सी रहेगी? समंजन। कौन सी रहेगी? समंजन। अब गिलफर्ड ने जो है कारक विश्लेषण के आधार पर 150 कारकों में से कितने कारकों का पता लगाया? गिलफर्ड ने कितने का पता लगा लिया था? कितने का? सबसे पहला ऑप्शन 25, 50, 80, 120, तो 80 का लगा लिया था। ठीक है, कितने का लगा लिया था? 80 का। अगले बात करें, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने जो है बुद्धि की व्याख्या कारक विश्लेषण के आधार पर नहीं की? कारक विश्लेषण के आधार पर नहीं की। अल्फ्रेड बीने, थॉर्नडाइक, थर्स्टन, पियाजे, इसमें से कौन थे? आपको उत्तर बताना है, इसमें से कौन थे? पियाजे, जिन्होंने जो है कारक विश्लेषण के आधार पर व्याख्या नहीं की बुद्धि की। अधिकांश मनोवैज्ञानिक के मतानुसार बुद्धि का विकास निम्न से किस आयु स्तर तक पूर्ण हो जाता है? मैक्सिमम कहाँ तक मानते हैं कि इस आयु तक जो है बुद्धि का विकास जो है हो जाता है पूरा का पूरा? 16, 25, 40 या जीवन पर्यंत? बताएं। 16 वर्ष की आयु तक। ठीक है, अगला देखें, स्पेरमैन ने जो है अपने बुद्धि सिद्धांत में निम्नलिखित निम्नलिखित में से किन दो कारकों का उल्लेख किया? अपना जो बुद्धि सिद्धांत था स्पेरमैन ने, उन्होंने जो किस किस को शामिल किया था आपको बताना है। ऑप्शन है पहला सामान्य असामान्य, सेकंड विशिष्ट एवं अति विशिष्ट, फिर है सामान्य विशिष्ट या असामान्य तथा अति विशिष्ट। इसमें से कौन सा था? अभी हमने बात की, जल्दी से बताएं इसका उत्तर कौन से थे? सामान्य और विशिष्ट, जी और एस नहीं थे, जी और एस बात की ना अभी वहीं। गिलफर्ड द्वारा प्रस्तुत बुद्धि सिद्धांत निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा है? गिलफर्ड ने, अभी हमने थोड़ी देर भी बात की थी, गिलफर्ड ने, गिलफर्ड का कौन सा था? गिलफर्ड का कौन सा था? त्रिआयामी, द्विआयामी, त्रिआयामी, बहुआयामी या पदानुक्रम सिद्धांत। इस गिलफर्ड का कौन सा था इसमें से? गिलफर्ड का था त्रिआयामी। कौन सा था? थ्री डायमेंशनल, अगली बात करें तो निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक जो बुद्धि का प्रतिचयन सिद्धांत दिया? प्रतिचयन, कौन सा चयन? प्रतिचयन जो है सिद्धांत प्रस्तुत किया, कौन से मनोवैज्ञानिक थे? पहला ऑप्शन है ईस्टर्न, सेकंड है टर्मन, सी है थॉमसन और डी है थॉर्नडाइक। इसमें से कौन थे? कौन थे, कौन थे, कौन थे बताओ। इसमें से थॉमसन थे, प्रतिचयन सिद्धांत थॉमसन का है। बुद्धि का समूह कारक सिद्धांत, कौन सा कारक सिद्धांत? समूह कारक सिद्धांत जो है ये किसने दिया था? समूह कारक सिद्धांत थर्स्टन, थॉमसन, थॉर्नडाइक और वेस्लर। समूह की बात कर रहे हैं भाई, समूह की बात कर रहे हैं, समूह कारक सिद्धांत की, कि किसने दिया ये आपको बताना है। समूह कारक सिद्धांत जो है ये किसने दिया वो आपको बताना है। बुद्धि का समूह कारक सिद्धांत किसने दिया? थॉमसन। किसका है? थॉमसन का। बात करें अगला क्वेश्चन देखें। बर्ट एवं बर्नन द्वारा प्रस्तुत बुद्धि सिद्धांत निम्नलिखित में से किस नाम से सर्वाधिक रूप में प्रचलित हैं? किस नाम से बर्ट एवं बर्नन द्वारा जो दिया गया था वो कौन से नाम से ज़्यादा फेमस है? बहुकारक सिद्धांत, मल्टी फैक्टर थ्योरी, प्रतिदर्श सिद्धांत, समूहकारक सिद्धांत और पदानुक्रमिक सिद्धांत। किस कौन सा है इसमें से? डी, पदानुक्रमिक सिद्धांत, बर्ट एवं बर्नन। बुद्धि का मानसिक वृद्धि सिद्धांत, बुद्धि का जो है मानसिक वृद्धि सिद्धांत जो है, मानसिक वृद्धि सिद्धांत निम्न से किस बुद्धि सिद्धांतवादी से संबंधित किया जा सकता है? मानसिक वृद्धि सिद्धांत थर्स्टन से, थॉमसन से, थॉर्नडाइक से या पियाजे से, किससे किया जा सकता है? बताना आपको, ये पियाजे से किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से बुद्धि सिद्धांतों में से कौन सा सिद्धांत चार्ल्स स्पीयरमैन से संबंधित नहीं है, स्पीयरमैन द्वारा नहीं दिया गया, वो आपको बताना है। समूहकारक, बहुकारक, द्विकारक और एक कारकीय सिद्धांत, इसमें से कौन सा नहीं दिया गया है जो वो बताना आपको। द्विकारक सिद्धांत जो है नहीं दिया गया, ठीक है, कौन सा द्विकारक सिद्धांत नहीं दिया गया है, ऑप्शन सी। बुद्धि का एक कारकीय सिद्धांत निम्न से किस मनोविज्ञान की देन है? एक कारकीय सिद्धांत कौन सा? अरे कौन सा एक कारकीय? गिलफर्ड, गेरिट, गार्डनर, बीने, किसके द्वारा दिया गया? एक कारक बीने द्वारा। टर्मन ने बुद्धि को निम्नलिखित में से कौन सी योग्यता माना? टर्मन ने कौन सी माना था? मैंने अभी परिभाषा बताई थी। समायोजन, अमूर्त चिंतन, सीखना, समस्या समाधान, इसमें से कौन सी थी बताएं?
अमूर्त चिंतन की योग्यता टर्मन परिभाषा दी ना अभी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन बुद्धि के संदर्भ में असत्य है? बुद्धि के संदर्भ में असत्य कथन बता रहा है। बुद्धि मानव मूल्यों को निर्धारित, जो मानव मूल्य है उनको निर्धारित करने की योग्यता है। बुद्धि नवीन वातावरण के साथ समायोजन की योग्यता है, असत्य बताना है। बुद्धि अमूर्त चिंतन और सीखने की योग्यता है। बुद्धि का पोषण वातावरण में होता है। तो इसमें से कौन सा जो है गलत है वो बताना है आपको। बताएं, जल्दी से बताएं। बुद्धि मानव मूल्यों को निर्धारित करने की योग्यता है, ऐसा नहीं है। ऑप्शन ए गलत है। अगला बात करें अपन, बुद्धि व्यक्ति की सार्वभौमिक क्षमता है जो उसे उद्देश्यपूर्ण क्रिया करने, तर्कपूर्ण चिंतन करने तथा वातावरण के साथ प्रभावपूर्ण ढंग से समायोजन करने में सहायता प्रदान करती है। बुद्धि की ये परिभाषा किसने दी? परिभाषा क्या है? बुद्धि व्यक्ति की वो सार्वभौमिक क्षमता है जो उसे उद्देश्यपूर्ण क्रिया करने, तर्कपूर्ण चिंतन करने तथा वातावरण के साथ प्रभावपूर्ण ढंग से समायोजन करने में जो है सहायता प्रदान करती है। बुद्धि की ये परिभाषा देने वाले कौन है? ऑप्शन वेल, पहला ऑप्शन है Wechsler, second Freeman, C Stewart, D जो है रॉबिन्सन। इसमें से कौन से होंगे जल्दी से बताएं। इसका ऑप्शन है वेस्लर। कौन सेलर? वेस्लर। अगला देखें, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार बुद्धि वही है जिसका बुद्धि परीक्षण मापन करते हैं? बुद्धि वही है जिसका जो है बुद्धि परीक्षण मापन करते हैं। ये किसके अनुसार है? वेस्लर, फ्रीमैन, बीने और डियरबार्न। ये किसके अनुसार है? कौन हैंगे भाई? ये इसमें फ्रीमैन कहते हैं। ये कौन है? फ्रीमैन के अनुसार है। पियाजे ने बुद्धि को किसके प्रति समायोजन की योग्यता माना है? पियाजे ने जो है बुद्धि को किसके प्रति समायोजन की योग्यता माना है? आपको बताना है। सबसे पहला ऑप्शन है भौतिक और सामाजिक पर्यावरण, शारीरिक मांग, जीवन क्षेत्र की मांग, मनोवैज्ञानिक पर्यावरण। किसके अनुसार जो है इन्होंने मांगा है कि माना है ये चीज़ कि पियाजे ने बुद्धि को किसके प्रति समायोजन की योग्यता माना? पियाजे ने समायोजन की योग्यता माना। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा आप जल्दी से बताएं। भौतिक और सामाजिक पर्यावरण के प्रति जो है समायोजन की योग्यता माना बुद्धि को किसने? पियाजे ने माना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने जो है स्कूली विषयों में सहसंबंध ज्ञात करके बुद्धि की संरचना की व्याख्या की? जो स्कूली विषय है उसके अंतर्गत जो है कोरिलेशन ज्ञात करके बुद्धि की संरचना की क्या की व्याख्या की। कौन थे? सबसे पहले पियाजे की बात कर लें, ये ऑप्शन देख लें। पियाजे, पियर्सन, स्पेरमैन, कैटल। इसमें से कौन थे? स्पेरमैन। कौन थे? स्पेरमैन थे। अगला देखें, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार बुद्धि जीवन की समस्याओं एवं परिस्थितियों के प्रति समायोजन की योग्यता है? समस्याओं और परिस्थितियों के प्रति समायोजन की योग्यता, ये परिभाषा किसकी है? बकिंघम ऑप्शन पहला, स्टर्न, टर्मन, पिंटनर। कौन सा है इसमें से? स्टर्न। कौन है? स्टर्न के अनुसार है ये। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सी योग्यता जो है थर्स्टन द्वारा प्रस्तुत प्राथमिक मानसिक योग्यताओं से संबंधित नहीं है? थर्स्टन द्वारा जो प्राथमिक मानसिक योग्यता उससे संबंधित नहीं है। साइकिक, प्रत्यक्षीकृत, यांत्रिक, हस्तचालित, इसमें से कौन सा नहीं है ये आपको बताना है।
कौन सा होगा? प्रत्यक्षिक अर्थ। स्पीयरमैन के अनुसार बुद्धि में निहित है। स्पीयरमैन के अनुसार बताना आपको बुद्धि में क्या निहित है? सामान्य कारक, विशिष्ट कारक, एक सामान्य कारक अनेक विशिष्ट कारक, एक विशिष्ट कारक अनेक सामान्य कारक, असीमित सामान्य एवं विशिष्ट कारक। इसमें से कौन सा होगा? जल्दी से बताएँ। एक, एक सामान्य कारक और अनेक विशिष्ट कारक। बुद्धि का प्राथमिक मानसिक योग्यता का सिद्धांत स्पष्ट करता है। प्राथमिक मानसिक योग्यताओं का इस सिद्धांत जो स्पष्ट करता है, क्या स्पष्ट करता है? बुद्धि को केवल एक सूचकांक मान से व्यक्त नहीं किया जा सकता। बुद्धि जो है इसको केवल आप एक इंडेक्स वैल्यू से व्यक्त नहीं किया जा सकता। बुद्धि मापन के लिए संस्कृति मुक्त कल्चर फ्री परीक्षणों की आवश्यकता होती है। प्रत्येक व्यक्ति में जो है प्राथमिक मानसिक योग्यता निहित नहीं होती, बुद्धि वातावरण जन्य होती है। बुद्धि जो है वातावरण जन्य होती है। बुद्धि को केवल एक सूचकांक मान से व्यक्त नहीं किया जा सकता। निम्नलिखित दिए गए बुद्धि सिद्धांतों में से कौन सा सिद्धांत विद्यार्थियों को व्यावसायिक निर्देशन देने हेतु सर्वाधिक उपयुक्त है? ऑप्शन है बीने का एक कारकीय, यानी कि व्यावसायिक आपको निर्देशन देने के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त रहेगा। कौन सा रहेगा? बीने का एक कारकीय सिद्धांत, स्पीयरमैन द्वारा प्रस्तुत द्विकारकीय सिद्धांत या थर्स्टन का प्राथमिक योग्यता सिद्धांत। ये सबसे ज़्यादा मोस्ट आप देख लीजिएगा इसको, मोस्टली अगर थर्स्टन का प्राथमिक योग्यता सिद्धांत पूछा जा सकता है पेपर में। और गिलफर्ड का एकीकृत संरचना सिद्धांत, इसमें से कौन सा होगा व्यावसायिक निर्देशन देने के लिए उपयुक्त होगा? ऑप्शन बताएँ फटाफट से। इसका ऑप्शन थर्स्टन का प्राथमिक योग्यता सिद्धांत ही सही उत्तर है इसका। मंदबुद्धि एवं अशिक्षित व्यक्तियों की बुद्धि का मापन करने के लिए निम्नलिखित में से सर्वाधिक उपयुक्त परीक्षण है। मंदबुद्धि और जो अशिक्षित व्यक्ति हैं उनकी बुद्धि का मापन करने के लिए जो निम्नलिखित में से कौन सी सर्वाधिक उपयुक्त परीक्षण है आपको बताना। अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण, मंदबुद्धि है याद रखना, अशिक्षित भी है ये याद रखना। शाब्दिक बुद्धि परीक्षण, निष्पादन बुद्धि परीक्षण और मिश्रित बुद्धि परीक्षण। अशिक्षित है सीधी बात है, शाब्दिक तो हो ही नहीं सकता, अशाब्दिक में आएगा अब, लेकिन कौन सा आएगा वो आप बताएँ। निष्पादन बुद्धि परीक्षण, ठीक है। अगली बात करें 46 नंबर क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से किस योग्यता का मापन बुद्धि परीक्षण द्वारा नहीं किया जा सकता? कौन सी योग्यता जिसका परीक्षण जो है बुद्धि मापन परीक्षणों के द्वारा नहीं किया जा सकता मापन? समस्या समाधान, अमूर्त चिंतन, नीतिगत निर्णय, अनुभव द्वारा प्राप्त अधिगम। इसका नहीं किया, किसका नहीं किया जा सकता? जो नीतिगत निर्णय है उनका नहीं किया जा सकता। अगली बात करें, बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाएँ होती हैं। ये विचार निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने से संबंधित है? किसने कहा कि बुद्धि के जो विकास की चार विशिष्ट अवस्थाएँ होती है? कोलरबर्ग, कौन सा बर्ग? कोलरबर्ग, प्याजे, एरिक्सन, स्किनर। किसने कहा? किसने कहा? जल्दी से बताएँ। ये पियाजे ने कहा।
अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण जो बुद्धि से संबंधित नहीं है? बुद्धि से संबंधित जो लक्षण नहीं है वो आपको बताना है। नवीन परिस्थितियों में स्वयं को समायोजित कर लेना, लंबे निबंधों को शीघ्रता से रट लेना, प्रभावपूर्ण उचित ढंग से संप्रेषण की क्षमता का होना, अमूर्त चिंतन, अमूर्त रूप से चिंतन करना। आपको लग ही गया होगा कौन सा होगा इसमें। लंबे निबंधों को शीघ्रता से रट लेना बुद्धि से संबंधित नहीं है ये। वो बुद्धि जो स्वयं के स्वयं में संकेतों तथा सभी प्रकार के शाब्दिक क्रियाकलापों के प्रबंधन में जो है परिलक्षित होती है, वो बुद्धि जो स्वयं में संकेतों तथा सभी के जो है सभी प्रकार के शाब्दिक क्रियाकलापों के प्रबंधन में परिलक्षित होती है, क्या कहलाती है वो बताना आपको। स्थूल बुद्धि, अमूर्त बुद्धि, व्यवहारिक बुद्धि, सैद्धांतिक बुद्धि, सभी के प्रक-, सभी प्रकार के शाब्दिक क्रियाकलाप, याद रखना शाब्दिक क्रियाकलाप का इसने उनके प्रबंधन में आपको जो है परिलक्षित होती है। कौन सी रहेगी शाब्दिक में, कौन सी रहेगी? अमूर्त बुद्धि। एक बालक की वास्तविक आयु तथा मानसिक आयु जो क्रम से आठ व दस वर्ष है उसकी बुद्धि लब्धि होगी। M A upon C A into सौ फॉर्मूला लगाना है और आ जाएगी कौन सी कितना आएगी वो आपको देख लेना। M A upon M upon C A into सौ, इसमें से मेंटल एज, ठीक है, वास्तविक आयु करेक्ट आयु आठ हो गई, ठीक है, दस अपॉन आठ इंटू में सौ, निकाल लो हज़ार का भाग देके तो कितने आ जाएंगे, एक सौ पच्चीस आ जाएंगे, ठीक है, यही हो गए। निम्नलिखित में से किसने मानसिक आयु का प्रत्यय प्रस्तुत किया? मानसिक आयु का जो प्रत्यय है वो किसने दिया था? मानसिक आयु का प्रत्यय किसने दिया था? प्रत्यय देने वाले कंसेप्ट किसने दिया था ये आपको बताना है। मानसिक आयु का बीने, टर्मन, मेरिल मेरिल टर्मन, स्टर्न, किसने दिया था? बीने, दीन बीने ने दिया मानसिक आयु का प्रत्यय, बीने ने, ठीक है। और बुद्धि लब्धि का प्रत्यय ये याद रखना, मानसिक आयु का दिया था बीने ने, और बुद्धि लब्धि का प्रत्यय किसने दिया ये आपको बताना है। बीने, टर्मन, स्टर्न और टर्मन एवं मेरिल, किसमें किसने दिया ये? ये किसने दिया था? बुद्धि लब्धि का जो प्रत्यय देने वाले हैं वो स्टर्न है, ठीक है। और बुद्धि परीक्षणों के जन्मदाता माने जाते हैं, बुद्धि परीक्षणों के जन्मदाता कौन माने जाते हैं? केटल, थॉर्नडाइक, बीने, थर्स्टन, कौन होंगे? कौन होंगे जल्दी से बताएं। बीने माने जाते हैं। बुद्धि मापन के संदर्भ में प्रस्तुत प्रथम बुद्धि परीक्षण के निर्माता माने जाते हैं। प्रथम बुद्धि परीक्षण के निर्माता कौन माने जाते हैं? प्रथम बुद्धि परीक्षण के निर्माता, प्रथम बुद्धि परीक्षण Stanford Binet, Terman, Binet Simon, Freeman Simon, इसमें से कौन थे? बीने साइमन।
बीने ने अपना प्रथम बुद्धि परीक्षण प्रकाशित किया था। प्रथम कब किया था? 1904, 5, 8, 1911। कब किया था? जल्दी से बताएं। 1905 में। बीने का बुद्धि परीक्षण है शाब्दिक है या अशाब्दिक है या कार्य निष्पादन है या मिश्रित है? बीने का जो है कौन सा है? शाब्दिक है। बीने का बुद्धि परीक्षण है दो से पंद्रह वर्ष की आयु के बालकों के लिए, तीन से सोलह वर्ष के लिए, या फिर वयस्कों हेतु, या फिर ये तीनों के लिए, कौन सा होगा? ये तीन से सोलह वर्ष की आयु के बालकों के लिए बीने का बुद्धि परीक्षण जो है। बुद्धि परीक्षण माला, इंटेलिजेंस टेस्ट बैटरी, अनेक प्रश्नों की क्रमबद्ध माला होती है, कई उप परीक्षण होते हैं, बच्चों से संबंधित शाब्दिक प्रश्न होते हैं और प्रश्न से संबंधित उत्तर जो है लिखित उत्तर देने होते हैं। इसमें से कौन सा होगा? कई उप परीक्षण होते हैं इसमें, ऑप्शन बी। निम्नलिखित परीक्षणों में से परीक्षा माला टेस्ट बैटरी का उदाहरण है। बीने साइमन का बुद्धि परीक्षण, थोर्नडाइक का परीक्षण, भाटिया बुद्धि परीक्षण या जलोटा बुद्धि परीक्षण, कौन सा होगा इसमें से? भाटिया बुद्धि परीक्षण। अधिकांश बुद्धि परीक्षण जो है विशेषकर शाब्दिक बुद्धि परीक्षण आधारित हैं। किस पर है? स्पीयरमैन द्वारा प्रस्तुत बुद्धि सिद्धांत पर, थोर्नडाइक द्वारा प्रस्तुत बुद्धि सिद्धांत पर, थर्स्टन द्वारा बुद्धि सिद्धांत पर और कैटल द्वारा प्रस्तुत परवा ठोस बुद्धि। कैटल का याद रखना, कैटल का सिद्धांत याद रखना, परवा ठोस बुद्धि, ठीक है, कैटल बुद्धि, ठोस बुद्धि के आधार पर। इसमें से कौन सा होगा? तो थर्स्टन द्वारा जो प्रस्तुत बुद्धि सिद्धांत है इस पर आधारित है मैक्सिमम जो बुद्धि परीक्षण, शाब्दिक बुद्धि परीक्षण जो विशेष करें। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर करें। नमस्कार।